स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं कि केन और बेतवा दो नदियाँ हैं जो मध्य प्रदेश से निकलती हैं और इन नदियों का पानी आपस में मिलाया जाने वाला है। तो क्या है केन बेतवा इंटरलिंकिंग परियोजना, इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। तकरीबन साढ़े चौवालीस हजार करोड़ रुपए का ये प्रोजेक्ट है। ओके, तो हाल ही में केन बेतवा जो हमारे जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है उन्होंने इस चीज़ के लिए पैसे अलाउ कर दिए हैं। कितने पैसे अलाउ कर दिए हैं? चौवालीस हजार, लगभग साढ़े चौवालीस हजार, चौवालीस हजार छः सौ पचास करोड़ के आसपास इन्होंने रुपए अलॉट किए हैं और ये काम शुरू हो गया है। देखिए 2005 से ये बात होना स्टार्ट हुई थी कि हाँ भाई 2005 में कि भी हम मिलाएँगे, लेकिन बातें बस वहाँ पर रह गई थी, करते करते ही रह गई थी, आगे नहीं बढ़ाया गया था। लेकिन अब फिर 2008 में भी थोड़े बहुत इस काम को आगे बढ़ाने की कोशिश की गई थी, लेकिन वहाँ पर भी नहीं बढ़ा। लेकिन अब जाकर चीज़ें अब अपने ट्रैक पे आ गई हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये रही मध्य प्रदेश, ये मध्य प्रदेश है और मध्य प्रदेश में ये बेतवा और ये केन, और यहाँ से ही ये जो एक लिंक यानी एक कहें कि एक कनल यानी एक नहर बनाई जा रही है और नहर के माध्यम से इन नदियों का पानी जोड़ा जाने वाला है। और अब इससे क्या फायदा होने वाला है उनको भी देख लेते हैं और क्या नुकसान होगा उसको भी हम इसमें देखने वाले हैं। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि कौन सी नदी का पानी किसमें डाला जाएगा ये और देख लो कि जो केन नदी का जो पानी है वो बेतवा में डाला जाएगा और यहाँ इसके लिए ये लगभग 230 किलोमीटर के आसपास या 221 किलोमीटर के आसपास एक नहर का निर्माण किया जा रहा है और ये काम जो है वो 8 सालों में पूरा होने वाला है। क्लियर? दो सौ तीस के, 230 किलोमीटर है ये। अब यहाँ पर देखो थोड़ा बहुत आप लोगों के बारे में बता देते हैं। तो इन नदियों को जोड़ने के लिए एक राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य, परिप्रेक्ष्य <laughs> मेरे से भी थोड़ा बहुत मुश्किल से बोला जा रहा है, राष्ट्रीय नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान की एक योजना के तहत केन बेतवा लिंक को जो 221 किलोमीटर की जो लेंथ है और इस 221 किलोमीटर में से 2 किलोमीटर तो इसमें से टनल निकलने वाली है, यानी 2 किलोमीटर तक तो दिखेगा ही नहीं पानी कहाँ है, तो एक टनल भी निकाली जाएगी। क्लियर? इससे फायदा क्या क्या होगा भैया? फायदा बहुत सी चीजों को होने वाला है, जैसे कि उत्तर प्रदेश ये जो कहाँ कहाँ से होके निकलेगी, ये झांसी, बांदा, महोबा और ये उत्तर प्रदेश की डिस्ट्रिक्ट है यहाँ से, और यहाँ पर मध्य प्रदेश में ये पन्ना और छतरपुर और टिकमार्ग, यहाँ से ये मध्य प्रदेश से ये निकलने वाली है। क्लियर? इस प्रोजेक्ट से मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में जहाँ पर सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध नहीं है वहाँ पानी आ जाएगा, जहाँ पीने की पानी की कमी है वहाँ पीने के पानी पहुँच जाएगा वहाँ पे। हैजार्ड मतलब कि यहाँ पर नुकसान क्या है? नुकसान ये है कि देखिए यहाँ पर पन्ना टाइगर रिजर्व है जिसका 10% हिस्सा इस पानी में समाने वाला है। एक तो ये चीज करेंगे, इसके ऊपर हम डिटेल से बात करने वाले हैं। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि इन नदियों के बारे में देखिए, केन और बेतवा दोनों की दोनों जो हैं वो मध्य प्रदेश से निकलती हैं और यमुना में जाके मिलती हैं, जो उत्तर प्रदेश में है ना, उत्तर प्रदेश से होके निकल रही है तो उत्तर प्रदेश में ये यमुना में जाके मिलती है। केन जो नदी है उत्तर प्रदेश में बांदा जिले में और यम, यमुनानगर में मिलती है। और बेतवा जो नदी है वो उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में, यहाँ पर ध्यान रखना है कि केन नदी कहाँ से, बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारी जो यमुना नदी की जो सहायक नदियां हैं वो कौन सी हैं और वो कहाँ पर मिलती हैं, तो केन और बेतवा तो काफी इंपॉर्टेंट है। 2005 से इसको पढ़ते आ रहे हैं, 2008 में इसको पढ़ा, 2021 आ गया, 2021 में इसको पढ़ेंगे और 8 साल तक ये प्रोजेक्ट चलने वाला है, तब भी इसको पढ़ा जाएगा एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। तो काफी इंपॉर्टेंट है दोनों नदियां। अब यहाँ पर राजघाट, परीक्षा और माता टीला बांध बेतवा नदी पर निर्मित है, काफी इंपॉर्टेंट है। केन नदी जो है वो पन्ना बाघ अभ्यारण्य से होकर निकलती है, ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर पन्ना टाइगर रिजर्व है, इसमें 10% हिस्सा पानी में डूबने वाला है। क्लियर। अब थोड़ा बहुत मैं आप लोगों को इसकी बैकग्राउंड या कहें कि इसकी स्टोरी बता देता हूं। देखिए, बात शुरू हुई थी 2005 में, लेकिन बात बनी नहीं, मतलब थोड़ा बहुत वहां पर फाइलिंग फीलिंग लग गई थी कि ठीक है भाई हम ये करेंगे, केन और बेतवा नदी को मिलाएंगे, एक नहर बनाएंगे, लेकिन वहां इतनी सिर्फ आ, मतलब बात बात होकर रह गई थी, इस चीज को आगे बढ़ाया नहीं गया था। 2008 में भी थोड़ा बहुत काम आगे बढ़ा। केन के बी एल पी का मतलब होता है केन बेतवा लिंकिंग प्रोजेक्ट, यहाँ पर ये एक परियोजना घोषित की गई थी। सूखाग्रस्त जो बुंदेलखंड है उसमें भी ये प्रधानमंत्री पैकेज के हिस्से में इसको डाल दिया गया था कि हाँ भी हम यहाँ से ये एक नहर निकालने वाली है ताकि यहाँ पर जो बुंदेलखंड में जो सूखा है उसको समाप्त किया जा सके। इतनी बातें हो गई, 2005 से चीजें चल रहे थे, अब जाके 2021 आ गया, लगभग 16 साल बीत चुके इस चीज को। 16 साल में जाके अब इसको पटरी पे उतारा जा रहा है और पैसे अलाउट कर दिए गए हैं। अभी सारी चीजें करेंगे, क्या होने वाला है। अब देखिए इसको करेगा कौन, काम करेगा कौन, तो इसके लिए एक Ken Betwa linking project agency मतलब कि अथॉरिटी बनाई गई है, किसके तहत, एसपीवी, एसपीवी यानी special project vehicle, special project vehicle के द्वारा एक ये एक के बी एल पी ए का निर्माण किया गया है। अब ये एसपीवी, एसपीवी किसके द्वारा बनाई जा रही है, ये बनाई जा रही है नीरा। ये काफी इंपॉर्टेंट है, भारत सरकार ने नीरा एक अभियान लॉन्च किया है जिसके तहत नदियों के पानी को आपस में जोड़ने का कार्यक्रम शुरू किया जा रहा है। तो नीरा ने इस एसपीवी को बनाया और एसपीवी ने इसको बनाया। क्लियर। तो नीरा क्या है, नीरा की फुल फॉर्म भी याद करना, national interlinking of river authority. NIRA काफी इंपॉर्टेंट है, ये काम देखने वाली है, सबसे बड़ी अथॉरिटी इसी को मान लो एक तरीके की। क्लियर। अब आओ देखो, ये दो चरणों में काम पूरा होगा। पहले चरण में क्या क्या चीजें होंगी, पहले चरण में भैया दोदन बांध परिसर और इसमें जो सहायक जो इसमें भैया क्या क्या बनने हैं, निम्न सुरंग, उच्च स्तरीय सुरंग, केन बेतवा लिंकिंग, बिजली कर का शामिल चीजों का शामिल किया गया है। अब बिजली घर बोले तो देखिए भैया यहाँ पर चौवालीस हजार छह सौ पांच करोड़, मैंने छह सौ पचास बोल दिया था शायद, चौवालीस हजार छह सौ पांच करोड़ रुपया जो है वो इसके ऊपर खर्च होने वाला है। चौवालीस हजार छह सौ पांच करोड़ में लगभग उनतालीस हजार तीन सौ सत्रह करोड़ रुपया जो है वो केंद्र सरकार देगी। बाकी जो तीन हजार करोड़ के आसपास है ये दोनों राज्य मध्य प्रदेश और, अरे चल जाओ भैया क्या हो गया तुमको, बीच बीच में दौरे पड़ रहे हैं तुमको। अच्छा, तीन हजार करोड़ रुपया जो है वो दोनों राज्य मिलकर आपस में बात कर लेंगे, ठीक है हम दे देंगे, ये वाले बातें हुई हैं यहाँ पे।
तो काफी इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक्स, ये जो जितने पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं ना, कुल कीमत कितनी है, आठ सालों में पूरी होगी। यहाँ पर 103 मेगावाट जल विद्युत और 27 मेगावाट सौर ऊर्जा से उत्पन्न करने की बात, मतलब बिजली बनाई जाएगी यहाँ पर, ठीक है। और केन बेतवा लिंकिंग परियोजना प्राधिकरण नामक एक स्पेशल पर्पज व्हीकल की स्थापना, मैंने कहा ना एसपीवी, उसकी स्थापना की गई है। क्लियर। इससे फायदा क्या होगा? देखो भैया फायदा तो काफी, काफी सारे हैं। फायदा जैसे कि जो मध्य प्रदेश की जो छतरपुर है, पन्ना है, टिक टिकमगढ़ जो है, और उत्तर प्रदेश के जो बांदा है, महाब है, झांसी है, वहां पर जो सूखे प्रभावित क्षेत्र हैं, जहां पानी की कमी है, वहां पर एक पॉइंट दो छह लाख हेक्टेयर तक सिंचाई की जाएगी, वहां पर पीने की पानी की सुविधा हो जाएगी, बासठ लाख लोगों को इससे फायदा हो जाएगा। ये सब चीजें इसकी फायदा होने वाली है। अब कृषि गतिविधियों से भैया जो बुंदेलखंड के जो पिछड़े इलाके थे उसमें विकास हो पाएगा, इस क्षेत्र में जो संकट है उसको रोक पाएंगे पानी से रिलेटेड, और डेवलपमेंट बढ़ जाएगी। एक तो चीजें ये हो गई। अब यही जो यहाँ पर लाभ है ये वही सेम टू सेम है। जल शक्ति मंत्रालय के अनुसार इस परियोजना से जल की कमी वाले क्षेत्रों में अत्यधिक लाभ प्राप्त होने वाला है। तेरह जिलों को, भैया बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के तेरह जिले हैं इसके अंदर। क्लियर। अब इसके अलावा यह नदी परियोजनाओं को जोड़ने की दिशा में मार्ग प्रशस्त करके, मतलब कि भैया आने वाले टाइम में यहाँ पर अगर कोई डेवलपमेंट किया जा रहा है तो अगर वहां पर पानी की कमी है तो उसको अब हटा दिया जाएगा। अब वो पानी जो है वो विकास के कार्यक्रम में आगे नहीं अड़ाएगा, टांग नहीं अड़ाएगा, सिंपल सी बात है। और ये वही चीजें जो मैंने आप लोगों को बताई कि दस पॉइंट छह दो लाख हेक्टेयर वार्षिक सिंचाई, बासठ लाख लोगों के लिए यहाँ पर पीने का पानी, एक सौ तीन मेगावाट जल विद्युत और सत्ताईस मेगावाट सौर ऊर्जा से विद्युत उत्पन्न करने की उम्मीदें हैं यहाँ पर। चुनौतियां तो आएंगी भैया, देखो कोई भी काम करते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि बड़े स्मूथली हो जाते हैं, चुनौतियां आती हैं उसके अंदर, चुनौतियां हैं, चुनौतियों को देख लेते हैं। देखिए इससे क्या होने वाला है, लगभग नौ हज़ार हेक्टेयर तो भैया पानी में डूबने वाला है। इससे पन्ना टाइगर रिजर्व को सबसे ज्यादा नुकसान होने वाला है, जिसका दस प्रतिशत हिस्सा इसके अंदर डूबने वाला है। क्लियर। अब क्या करें, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो ये तीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को मिलाया गया है ताकि जो इसका हिस्सा डूब रहा है ताकि वहां पर इसको थोड़ा बहुत सेटलमेंट किया जा सके। वो कौन कौन सी हैं, एक तो है नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य है मध्य प्रदेश का रानी दुर्गावती और उत्तर प्रदेश का रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य। इन तीनों को पीटीआर के साथ एकीकृत किया जाएगा। देखो भैया तुम्हारा थोड़ा नुकसान हुआ है, पानी में डूबे हो तो हम संभाल लेंगे तुमको, तो ये सरकार की योजना है यहाँ पर। तो यहाँ पर देख लेना कुल जो है वो कितना जमीन में, मतलब पानी जो है वो जम आने वाला है, यानी जमीन जो है वो पानी में समाने वाली है नौ हजार हेक्टेयर। पंद्रह पंद्रह सौ पिचासी परिवारों को यहाँ से हटाया जाने वाला है। दस प्रतिशत हिस्सा पन्ना रिजर्व, पन्ना टाइगर रिजर्व के लिए यहाँ पर वो भी पानी में डूबने वाला है। तीस जहाँ पर इस रिजर्व में तीस बाघ हैं, काफ़ी सारे हैं यहाँ पर, तेंदुआ, गिद्ध, संकटग्रस्त प्रजातियों के यहाँ पर रखा गया है। खैर यहाँ पर इनको स्थानांतरित किया जाएगा।
वन भूमि जो है यहाँ पर इतनी प्रभावित होने वाली है, पाँच हज़ार दो सौ अट्ठावन हेक्टेयर, तो काफ़ी है। देखिए कोई भी विकास करते हैं तो ऑब्वियसली उसके अंदर पर्यावरण तो एक बार बीच में आता ही आता है यहाँ पर। अब दोनों को संतुलित करके हमें चलना होता है और वही यहाँ पर करने की कोशिश की गई है। थोड़ा बहुत और इतिहास के बारे में तो देखिए 80 के दशक की बात है ये, 1980 में तब इस बात पर बात हुई थी, अटल जी की सरकार थी, उन्होंने इसको कहा था कि भैया हम जो है इसको करने वाले हैं, यहाँ पर पानी की जो समस्या है हम इसको दूर करेंगे। लेकिन वहाँ पर सिर्फ बातें हुई थी, फाइलिंग का काम 2005 में हुआ था, 2007 में थोड़ा बहुत एक आगे बढ़ा दिया गया था, के बी एल पी को बना दिया गया था, ऐसा समझो यहाँ पर। लेकिन चीज़ें जो हैं अब जाके पटरी पर आई हैं। कुछ और मंजूरियां मिली थी भैया, क्या हुआ, मंजूरियां क्या क्या मिलनी थी? मंजूरियां ये थी कि देखो यहाँ पर केंद्रीय जल आयोग ने तकनीकी आर्थिक की मंजूरी दे दी, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग ने पर्यावरण से रिलेटेड मंजूरी दे दी, जनजातीय मामलों के मंत्रालय द्वारा आदिवासी आबादी के पुनर्स्थान के लिए, मतलब उनको कहीं और पर स्थापित किया जाएगा, इसकी मंजूरी मिल गई है। काफ़ी सारी चीज़ें हो गई हैं यहाँ पर। क्या ये पहली बार हो रहा है, क्या इससे पहले नहीं हुआ? देखिए थोड़ा बहुत इतिहास हम जान लेते हैं। इतिहास की बात तो ऐसी है, अरे भैया तुम कहाँ हो जाते हो, अरे आओ यहाँ पर। हाँ, इतिहास की बात तो ऐसी है कि जब औपनिवेशिक अवधारणा, यानी जो हमारे आ, हम गुलाम थे, आ, तो उस वक्त वहाँ पर जो एक अंग्रेज, अंग्रेज कहाँ गया इसका नाम, ये रहा सर आर्थर थॉमस, इसने एक सर आर्थर थॉमस कॉटन, पूरा नाम है भैया, कपड़े वाला बंदा है, ठीक है। इन्होंने क्या किया कि भैया हम एक काम करते हैं, हमें भी यहाँ पर हमारी जहाज जो चलानी अंदर चला लेते हैं, तो गंगा और कावेरी की नदी को जोड़ने की इसने सुझाव दिया था। अरे बीच में दौरे दारे काहे को पड़ रहे हैं तुमको, अच्छा ठीक है, गंगा और कावेरी को जोड़ने का प्रोग्राम इन्होंने मतलब कि सुझाव दिया था। अब यहाँ पर अतीत में एक इंटरलिंकिंग परियोजना शुरू तो की गई थी। उदाहरण के लिए पेरियार जो पेरियार परियोजना के तहत पेरियार का पानी जो है वो वैगई में डालने की बात हुई थी यहाँ पर, ठीक है, अठारह सौ पचानवे में चालू किया गया था, क्लियर। इसके अलावा और भी बहुत सारी हैं, जैसे परि परमिकुलम, अलियार, कुरनूल, कडप्पा और तेलुगु गंगा परियोजना, रावी ब्यास सतलज, ये भी शुरू की गई थी। तो ये नहीं है, काफ़ी सारी और भी हैं, ठीक है। अब एक ये इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय जल ग्रिड क्या है। देखिए 1970 की बात है, वहाँ पर जो तत्कालीन वहाँ के जो सिंचाई मंत्री थे 1970 में डॉक्टर के एल राव, के एल राव ने एक बात बोली कि हमें ना जिन नदियों में ज़्यादा पानी है वो उन उन नदियों का पानी कम नदियों के पानी में, मतलब जिन नदियों में कम पानी है, जहाँ पर पानी की कमी है, वहाँ पर हमें इसको ट्रांसफ़र कर देते हैं। ये उन जल राष्ट्रीय जल ग्रिड है, 1970 की दशक में ये बात बोली गई थी। फिर एक माला नहर आया, माला नहर में जो कैप्टन दिनोश जो दस्तूर थे उन्होंने भी यही बात बोली थी, लेकिन इनकी बातों को आगे नहीं बढ़ाया गया। अब यहाँ पर राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना अगस्त 1980 में सिंचाई मंत्रालय ने जल संसाधन विकास के लिए एक राष्ट्रीय यानी नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान तैयार किया, जिसके अंदर भैया क्या होना था कि पानी, नदियों का पानी राज्यों के अंदर, देखिए दो राज्यों के अंदर पानी क्या स्थानांतरण होने वाला है, तो दोनों राज्यों के बीच में भी साइन हुए हैं कि किस किस कि कितने कितने जिलों को वहां पर लाभ होने वाला है।
अब यहाँ पर दो घटक शामिल किए गए, एक तो हिमालय, हिमालय से नदी निकलने वाली और एक कोस्टल रीजन से वाली। और ये जो दो नदियां हैं वो कोस्टल रीजन से निकलने वाली हैं, ठीक है। केन और बेतवा जो है वो प्रायद्वीपीय घटक के तहत सोलह सोलह परियोजनाओं में से, देखिए तीस नदियों की पहचान की गई थी इस हिमालय और प्रायद्वीपीय नदियों के विकास के लिए, और इन तीस नदियों में से, अरे कहाँ गायब हो जाते हो यार, तीस नदियों में से जो सोलह जो नदी थी वो प्रायद्वीपीय घटक थी और चौदह जो थी वो हिमालय की थी। अब यहाँ पर ये जो थी सोलह में से एक ये वाली होगी, क्लियर हुआ यहाँ पर। तो ये जो था आज का पूरा एक कहेंगे कि आ, मैंने आप लोगों को केन और बेतवा का इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट बता दिया है। दो सौ इक्कीस किलोमीटर एक लंबी नहर बनने वाली है। अच्छी बात है कि जहाँ सूखा है वहाँ पर इस सूखे को मिटाया जाएगा, लोगों को वहाँ पर सिंचाई के लिए पानी मिल जाएगा, लोगों के पानी पीने की समस्या भी ख़त्म हो जाएगी, या फिर आने वाले टाइम में अगर कोई वहाँ पर कोई भी डेवलपमेंट का प्रोग्राम होता है तो पानी उनके बीच में नहीं आएगा, एक तरीके का पानी की सुविधा उनको मिल जाएगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है डेवलपमेंट के रूप से तो देखा जाए तो। और फिर वही आते हैं कि क्या पर्यावरण को नुकसान नहीं होगा, इतनी सारी भूमि जो है वो जल में डूबने वाले थे। देखिए विकास होता है तो थोड़ा बहुत तो पर्यावरण के साथ हमें कॉम्प्रोमाइज़ करके चलना पड़ता है, फिर तो चीज़ें संतुलित नहीं रहेंगी ना। तो विकास भी इंपॉर्टेंट है, पर्यावरण भी इंपॉर्टेंट है, तो दोनों चीज़ों का अच्छे से ध्यान रखा जा रहा है। क्लियर? तो आप लोगों को इसके नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट दोनों बता दिए। तो बस आज के लिए इतना ही था। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर ये आप सबको कंटेंट मिल जाएगा, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। टेलीग्राम का लिंक है, Facebook Group का है, Facebook Page का है, जाके करिए भैया। और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो लाइक कर दीजिए वीडियो को, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और ज़्यादा ही और कुछ ज़्यादा ही आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए। शेयर किसको, चैनल को भी और वीडियो को भी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.